Of Partnership firm में कुछ क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास में कराए थे आपको, और आज हम कुछ क्वेश्चन और करेंगे, फुल फ्लेज क्वेश्चन, और पार्टनर का जो खुद का लोन है उसका ट्रीटमेंट भी आज सीख लेंगे। तो अभी बहुत अच्छा क्वेश्चन, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन भी है मेरे सामने, वो है क्वेश्चन नंबर 36। पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ते हैं, समझते हैं, देन 36 क्वेश्चन को करेंगे। 37 तो पिछली क्लास में करा चुका हूँ आपको, तो आज जो भी क्वेश्चन हैं वो निपटा देंगे और अगली क्लास में हम पढ़ेंगे जर्नल एंट्रीज इसकी। तो 36 क्वेश्चन जो है उसको अच्छे से जरा समझते हैं क्या लिखा है। Following is the balance sheet of Arvind and Balbir, और इनके पास बैलेंस शीट में है creditors, bill payable, loan by Mrs Arvind, यानी कि जो अरविंद है उसकी वाइफ ने कोई लोन दिया हुआ है, loan by Mrs Balbir, reserve fund, investment fluctuation reserve और अरविंद और बलबीर की कैपिटल। तो उसमें जो ये रिजर्व फंड है ये पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में बढ़ जाता है क्रेडिट साइड। कैश का ओपनिंग बैलेंस, बैंक का ओपनिंग बैलेंस आपको दे रखा है, स्टॉक है, इन्वेस्टमेंट है, डेटर्स है, और मैं आपको क्लास डेटर और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कहाँ लिखते हैं ये भी बता दूंगा आज। बिल्डिंग है, प्लांट है, गुडविल है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। तो ये सारी चीज़ें क्लास आपको दे रखी है। एडिशनल पॉइंट में कहता है the firm was dissolve on the above date due to the following arrangement. Business बंद हो गया और हुआ क्या कि अरविंद प्रॉमिस करता है कि वो अपने वाइफ के लोन की पेमेंट करेगा और स्टॉक ले लेगा 6000 में। अरविंद प्रॉमिस करता है कि वो अपने वाइफ के लोन की पेमेंट करेगा और स्टॉक को लेगा 6000 में। तो स्टॉक क्योंकि असेट है तो ये क्रेडिट साइड जाएगा और अरविंद की वाइफ का जो लोन है वो पेमेंट कहाँ पे होगा, डेबिट साइड। और ये दोनों पेमेंट किसकी थ्रू होगा, अरविंद के थ्रू। बलबीर ने आधी इन्वेस्टमेंट ले ली 10% डिस्काउंट में। आप जरा देखो इन्वेस्टमेंट है कितने की बुक्स में, चेक करो। इन्वेस्टमेंट यहाँ पे आपको दे रखा है क्लास कितने का, 15,000 का, और बलबीर ने आधा इन्वेस्टमेंट ले लिया तो 15,000 का जो आधा है वो है क्लास 7,500, और ये 10% डिस्काउंट में लिया है 750 में, तो 6750 में ले लिया उसने। यानी कि जो इन्वेस्टमेंट था सेवन फिफ्टीन थाउजेंड का, उसमें से आधा लिया है जो कि बनेगा 7500 का, और 10% डिस्काउंट है यानी 7500 माइनस करेंगे 750, तो जो अमाउंट आएगा वो आएगा 6750। Debtor realise 28,500, book debt यानी डेटर्स, तो इनसे जो पैसा मिला क्लास वो मिला कितना, 28,500। डी पॉइंट बहुत अच्छा है क्लास, और इस डी पॉइंट की वजह से ही मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ। तो जरा पढ़ते हैं क्लास डी पॉइंट क्या लिखा है। डी पॉइंट कहता है कि जो क्रेडिटर है और बिल्स पेबल है उनकी पेमेंट एक महीने के बाद करनी थी इकतीस मार्च के। Trade creditors and bill payable were due one month after thirty first March but were paid immediately. इकतीस मार्च के एक महीने बाद पेमेंट करनी थी क्रेडिटर्स की और बिल पेबल की, लेकिन हम जब आज अपना बिजनेस बंद ही कर रहे हैं तो हमने बोला यार क्या एक महीने के बाद हम पेमेंट करें, हम आज ही पेमेंट कर देते हैं। और अगर हम आज पेमेंट करते हैं तो वो हमको डिस्काउंट देते हैं दो परसेंट पर एनम का, यानी वो कहते हैं कि आप हमें जल्दी पे कर रहे हो जिस खुशी में हम आपको दो परसेंट का डिस्काउंट देते हैं। लेकिन बच्चों ये दो परसेंट जो है वो एक साल का है, यानी कि एक साल का दो परसेंट है। टू परसेंट जो है वो पर एनम है, वो एक साल का दो परसेंट है। तो आपने पेमेंट एक महीने पहले की है तो वन बाई ट्वेल्व करना पड़ेगा। आप चेक करो ट्रेड क्रेडिटर्स और बिल पेबल कितने के हैं, फोर्टी फाइव थाउजेंड के ट्रेड क्रेडिटर्स है और बिल पेबल है ट्वेल्व थाउजेंड का। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड है ट्रेड क्रेडिटर्स और जो बिल पेबल है वो है ट्वेल्व थाउजेंड का। माइनस करेंगे दो परसेंट डिस्काउंट है तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का ही आप निकालोगे दो परसेंट और कितने महीने का क्लास वन बाई ट्वेल्व, क्योंकि ये दो परसेंट साल का है, यानी अगर आप साल भर पहले पैसे दे देते हो तो आपको दो परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, लेकिन आपने एक महीने पहले दिया तो वन बाई ट्वेल्व अमाउंट निकल के आएगा। और जो बारह हज़ार रुपये है उसका निकालोगे आप बारह हज़ार का दो परसेंट और वन बाई ट्वेल्व, तो ये आएगा क्लास सेवेंटी फाइव सॉल्व करके, ये आएगा ट्वेंटी, ट्वेल्व थाउजेंड का आप कैलकुलेट करोगे टू परसेंट वन बाई ट्वेल्व, तो आप फोर्टी फाइव थाउजेंड में से घटाओगे सेवेंटी फाइव तो forty four thousand nine hundred twenty five आएगा और ये आएगा eleven thousand nine hundred eighty जब बीस रुपये का डिस्काउंट है। तो यानी कि ट्रेड क्रेडिटर्स और बिल पेबल इन दोनों की पेमेंट एक महीने के बाद करनी थी, पर आप अपना बिजनेस आज क्लोज कर रहे हो तो आपने आज ही उनकी पेमेंट कर दी, जिसकी वजह से डिस्काउंट जो है वो दो परसेंट पर एनम पे डिस्काउंट मिलेगा। बाकी प्लांट बिक गया, बिल्डिंग बिक गया, गुडविल बिक गया, इन्वेस्टमेंट बिक गए। एक पुराना टाइपराइटर है क्लास, जो क्लास ले लिया बलबीर ने, तो बाई बलबीर के नाम से आएगा क्योंकि बलबीर ने ले लिया है। और रियलाइजेशन एक्सपेंस जो है वो कितने का है क्लास, फिफ्टीन हंड्रेड का, तो टू बैंक करके हम डाल देंगे रियलाइजेशन एक्सपेंस। और बाकी आपने ये तीनों चीज़ें बनानी है, तीनों चीज़ें क्लियर करनी है। कोई डाउट, कोई दिक्कत परेशानी है तो फटाफट क्लास पूछ लो। बिल्कुल करेक्ट है क्लास, रानी लोहिया बिल्कुल सही लिखा है, ये कैलकुलेशन बिल्कुल परफेक्ट है। तो जरा फटाफट आप लोग रियलाइजेशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट और बैंक अकाउंट, देखो मैंने आपको पहली क्लास के अंदर कैपिटल अकाउंट बनाना सिखा दिया था, बैंक अकाउंट बनाना सिखा दिया था, कुछ नहीं करना है, सिर्फ लेजर पोस्टिंग करनी है। तो आज मैं आपको सिर्फ रियलाइजेशन अकाउंट बना के दे रहा हूँ, आप रियलाइजेशन का ही फॉर्मेट बनाओ, बाकी सारा तो आप लोगों ने पहले कर ही लिया है। कैपिटल अकाउंट और बैंक अकाउंट में सिर्फ लेजर पोस्टिंग करनी है और कुछ नहीं।
लेजर पोस्टिंग। आप रियलाइजेशन का फॉर्मेट बनाओ, थर्टी सिक्स क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं, थर्टी सिक्स रियलाइजेशन अकाउंट। चलो क्लास सब लोग थर्टी सिक्स क्वेश्चन का फॉर्मेट जो है वो चालू करो, रियलाइजेशन अकाउंट का फॉर्मेट बनाना। हेडिंग डालो question number thirty six realisation account, thirty six realisation account. तो सबसे पहला काम होता है बैलेंस शीट को खाली करना, क्रॉस ट्रांसफर, हर चीज आपने ट्रांसफर करनी है। फटाफट क्लास खाली करो बैलेंस शीट, जो जो चीज क्लास यहाँ पे आपको डेबिट दिख रहा है वो सब क्रेडिट, और जो उधर क्रेडिट दिख रहा है सब डेबिट। करो क्लास जल्दी से फटाफट सारी चीजों को ट्रांसफर करो, जो भी दिख रहा है क्लास आपको सबको आपने ट्रांसफर करना है। तो इधर मेरे को लिखना है बाई सन्ड्री लाइबिलिटीज, क्या क्या लाइबिलिटीज है यहाँ पे, ट्रेड क्रेडिटर्स वो है फोर्टी फाइव थाउजेंड के, बिल्स पेएबल वो है बारह हजार के, मिसेस अरविंद लोन, अरविंद की वाइफ का लोन है सेवेंटी फाइव हंड्रेड का, मिसेस बलवीर लोन, बलबीर की वाइफ का लोन कितने का है, पंद्रह हजार का। क्लास रिजर्व फंड तो बढ़ जाएगा, ध्यान रखना, रिजर्व फंड कैपिटल अकाउंट में बढ़ जाता है, आईएफआर एज इट इज आएगा। और उस तरफ अब कैपिटल अकाउंट तो आएगा नहीं, क्योंकि वो कैपिटल अकाउंट किसका बैलेंस बन जाएगा, कैपिटल अकाउंट कैपिटल अकाउंट का बैलेंस बन जाएगा, ठीक है। Opening balance by balance BD. Cash और बैंक नहीं आएगा क्योंकि वो दोनों को जोड़कर आप कैश या बैंक अकाउंट कोई भी बना लो, उसका ओपनिंग बैलेंस लिख देना या कैश एंड बैंक इकट्ठा लिख देना। असेट साइड क्या क्या है, स्टॉक है, स्टॉक आपको दिखेगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड का। स्टॉक के बाद है इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट्स हैं इस क्वेश्चन में फिफ्टीन थाउजेंड के। डेटर्स, डेटर्स है थर्टी थाउजेंड, डेटर्स जो है वो थर्टी थाउजेंड के हैं। बच्चों जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है उसको हमेशा अपोजिट साइड लिखना, ये बात अगर आपने नहीं मानी तो एक नंबर कटेगा सीधे। यहाँ पे जो डेटर है, ये जो क्लास डेटर दिख रहा है आपको, ये तो जाएगा क्रेडिट साइड, लेकिन जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है ये इस साइड लिखा जाएगा डेबिट साइड, मतलब कि ये जाएगा डेबिट साइड और ये क्रेडिट साइड। अब बोलोगे सर बात तो बराबर ही है, इससे अच्छा ट्वेंटी सेवन सीधे इधर, इधर आप बोल रहे हो थर्टी लिखने के लिए, इधर बोल रहे हो थ्री लिखने के लिए, बराबर तो बात वही पड़ी ना, इससे अच्छा इधर सीधे ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन लिख दो। बच्चों नहीं लिख सकते आप। तो आपने ध्यान रखना है कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट को हमेशा आपने अपोजिट साइड ही लिखना है, मतलब कि इधर लिखना है। देखो provision for doubtful debt, clear है। नेक्स्ट बिल्डिंग, हमेशा ध्यान रखना, अगर होगा तो हम ये काम करेंगे। जो बिल्डिंग है वो ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की है। बिल्डिंग के बाद है प्लांट, प्लांट है थर्टी थाउजेंड का। प्लांट के बाद जो गुडविल है वो भी यहीं पे आएगा, सिक्स थाउजेंड की गुडविल है। और उसके बाद है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तो वो तो बढ़ जाता है कैपिटल में, वो चीज़ें कवर नहीं होंगी। तो हम इसको जरा टोटल करके लिख लेते हैं। फोर्टी फाइव थाउजेंड है, प्लस ट्वेल्व थाउजेंड है, प्लस सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, फिफ्टीन थाउजेंड है, और ये सॉल्व करके आ गया एट्टी फोर थाउजेंड। आप लोग भी जोड़ते रहो सब लोग साथ साथ। ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड है, फिफ्टीन थाउजेंड है, तो बाकी क्लास अगर हम सबको ऐड कर रहे हैं इधर तो आ रहा है ट्रिपल वन ट्रिपल जीरो, एक लाख ग्यारह हजार। ओके, तो हमने सबसे पहला काम क्या किया, पूरी बैलेंस शीट को खाली कर दी। पूरी बैलेंस शीट हम लोगों ने क्लास खाली कर दी, जो चीज़ जहां पे आती है वो चीज़ लिख ली। मैं कैपिटल अकाउंट और बैंक अकाउंट नहीं बनवा रहा क्लास, वो लेजर पोस्टिंग है, मैंने सिखा, सिखा दिया था पिछली क्लास में, ये आप अपने आप बनाओगे। ओके, अब इसके बाद क्या होने वाला है, एडिशनल पॉइंट पे आ जाओ सब लोग। तो सबसे पहला पॉइंट लिखा है कि अरविंद जो है वो प्रॉमिस करता है कि वो अपने वाइफ के लोन की पेमेंट कर देगा। ठीक है, तो यहाँ लिखो to Arvind capital account, to Arvind capital account, Arvind अपने वाइफ के लोन की पेमेंट कर देगा। तो अरविंद की वाइफ का लोन आप यहाँ से देख लो कितना है, सेवेंटी फाइव हंड्रेड का। तो अरविंद कहता है मैं पे कर दूंगा, और अरविंद साथ में स्टॉक भी ले रहा है, अरविंद स्टॉक ले रहा है। क्वेश्चन जरा पढ़ लो, छह हजार में ले लिया स्टॉक, तो यहाँ लिख दो छह हजार रुपये में। ठीक है, जो भी असेट ली है अरविंद ने वो क्रेडिट साइड आएगा, क्योंकि असेट जो बिकता है वो क्रेडिट में, और जो लाइबिलिटी की पेमेंट होती है वो डेबिट में। बलबीर ने आधी इन्वेस्टमेंट ले ली, तो इन्वेस्टमेंट किधर है, असेट है, इधर है, तो इस साइड आएगा, बाय साइड। ठीक है, लिखो क्लास बाय बलबीर कैपिटल अकाउंट ब्रैकेट में इन्वेस्टमेंट, ठीक है, वो आएगा सिक्स सेवन फाइव जीरो। कैसे? इन्वेस्टमेंट था पंद्रह हजार का, आधा ही लिया है उसने, वो भी दस परसेंट डिस्काउंट पे, तो आधा बनेगा पिचहत्तर, सॉरी सेवेंटी फाइव हंड्रेड बनेगा आधा, और उसका दस परसेंट आएगा सिक्स सेवन फिफ्टी, तो माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा six seven five zero. Debtor से रिलाइज, अब इसमें किसी का नाम नहीं लिखा हुआ है, डेटर रियलाइज, तो बाई बैंक, बाई बैंक में आएगा डेटर्स, तो डेटर से कितना रियलाइज क्लास हो गया अट्ठाईस हजार पाँच सौ। फिर लिखा है क्रेडिटर और बिल पेबल की पेमेंट, तो यहाँ पे किसी का नाम तो लिखा नहीं है, तो टू बैंक क्रेडिटर, तो क्रेडिटर्स कितने के थे क्लास पैंतालीस हजार के, माइनस करेंगे इस पैंतालीस हजार का ही दो परसेंट और एक महीने का एक बट्टा बारह, तो ये क्लास सॉल्व करके जो क्लास आएगा अमाउंट वो आएगा फोर फोर नाइन टू फाइव। और क्रेडिटर के बाद जो है बिल्स पेबल है, बिल्स पेबल, तो ये बिल्स पेबल कितने के थे क्लास बारह हजार के, माइनस करेंगे बारह हजार का दो परसेंट वन बाई ट्वेल्व, अभी तो लिखवाया था ना क्लास आपको, तो ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी रुपये आएगा ये। तो क्रेडिटर्स और बिल पेबल की पेमेंट हो गई। बाकी और भी कुछ चीज़ें बिकी हैं, जैसे क्या क्या बिका है क्लास आप चेक करो यहाँ पे, प्लांट, बिल्डिंग, गुडविल और इन्वेस्टमेंट, ये सब चीज़ बिकी है। बताओ निशांत, कोई डाउट है तो अनम्यूट कर दिया, बताओ निशांत कोई डाउट है, आपने हैंड रेज किया है।
भैया बुक डेट क्यों नहीं लिखा तीस हजार?
बुक डेट, बुक डेट तो ये लिखा तो है ये थर्टी थाउजेंड, उसकी पेमेंट अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ मिला है ना डेटर से, तो क्वेश्चन में लिखा है ना
ट्रांस।
सर
बुक डेट से अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, देखो ये मिला है बुक डेट से, जितना पैसा मिलेगा उतना लिखेंगे ना, ठीक है।
सर ये जो अ, सर ये जो गुडविल बैलेंस शीट में गिवन है वो नहीं बटेगी पार्टनर्स में सॉरी।
हाँ नहीं, ये तो, ये तो शुरू में बताया था ना, गुडविल बिकता है बटता नहीं इस चैप्टर में,
हाँ ओके।
बाकी सब चैप्टर में बटेगा, इसमें बिकेगा गुडविल, ठीक है। आगे चलते हैं क्लास के बाद, डेटर हो गया। अच्छा और क्या क्या बिक रहा है सब चीज़ लिखा है, लिखा लाइन में लाइन, प्लांट है, बिल्डिंग है, गुडविल है, ये सब चीज़ बिक रहा है, तो हम लिख देते हैं बाई बैंक के नाम से, तो हमने हेडिंग बनाई ली है, उसी के अंदर लिख दें सारी चीज़ें। प्लांट, प्लांट से कितना पैसा क्लास मिलता है thirty seven thousand five hundred. Building से, बिल्डिंग से क्लास कितना अमाउंट मिलेगा सिक्सटी थाउजेंड। गुडविल से नाइन थाउजेंड, गुडविल से है नाइन थाउजेंड का amount. Remaining investment, remaining investment, इससे जो अमाउंट आपको मिल रहा है वो है सिक्स सेवन फाइव जीरो। तो ये सारा का सारा क्लास अमाउंट जो है आपको रिसीव हो रहा है, ठीक है।
एक पुराना टाइपराइटर था जिसको बलवीर ने ले लिया, क्योंकि उसे बलबीर ने ले लिया है तो वो आएगा बाई बलवीर कैपिटल अकाउंट के नाम से। एक टाइपराइटर है, पुराना है, बलबीर है, बलवीर ने उसको ले लिया साढ़े चार सौ में। और बाकी अगर हम इसकी टोटलिंग कर देंगे twenty eight thousand five hundred thirty seven five hundred sixty thousand, और ये अगर हम सारी टोटलिंग करें तो कितना आ रहा है one four one seven five zero. Last में लिखा है रियलाइजेशन एक्सपेंस, तो ये टू बैंक करके हेडिंग तो बनाई हुआ है, इसी में लिख देंगे हम लोग रियलाइजेशन एक्सपेंस। तो कितना रियलाइजेशन एक्सपेंस है इसके अंदर, रियलाइजेशन एक्सपेंस वर फिफ्टीन हंड्रेड, तो रियलाइजेशन का जो खर्चा है वो है फिफ्टीन हंड्रेड का। ओके, अब क्वेश्चन खत्म करने से पहले हमें चेक करना है क्या कोई ऐसी लाइबिलिटी तो नहीं बची जिसके बारे में क्वेश्चन ने कुछ ना कहा हो। तो क्रेडिटर के बारे में हो चुका है, बिल पेबल का पेमेंट हो चुका है, मिसेस ए के लोन की पेमेंट तो उसके हस्बैंड ने कर दी, मिसेस बी के लोन के बारे में कुछ भी नहीं कहा क्वेश्चन ने, मतलब जो बी की वाइफ है, बलबीर की वाइफ, उसके लोन के बारे में कुछ नहीं कहा, तो अपने आप पेमेंट करेंगे। मिसेस बलवीर लोन फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये जोड़ देते हैं क्लास हम लोग, कितना बनता है fifteen thousand plus fifteen hundred, eleven nine eight zero और फोर फोर नाइन टू फाइव, ठीक है। तो ये आ रहा है class seven three four zero five. फटाफट टोटलिंग करें क्लास, आंसर निकालो जल्दी से, कौन सी साइड बड़ी है चेक करो और बताओ क्लास की इसका करेक्ट आंसर क्या है थर्टी सिक्स का, कौन सी साइड बड़ी है चेक करो। इसमें क्रेडिट साइड ज़्यादा बड़ी लग रही है, तो four fifty, four fifty plus one four one seven, one four one seven five zero और plus six seven five zero plus six thousand plus eighty four thousand, ये आ रहा है class two three eight nine five zero, two three eight nine five zero, two three eight nine five zero, minus करेंगे seven three four zero five, minus करेंगे ट्रिपल वन ट्रिपल ज़ीरो और सेवेंटी फाइव हंड्रेड, तो फोर सेवन ज़ीरो फोर फाइव हमारा आंसर क्लास आ गया है यहाँ पे फोर सेवन ज़ीरो फोर फाइव, ठीक है। ये किस नाम से आएगा, टू रियलाइजेशन गेन, अगर रियलाइजेशन सही है फिर तो सारी चीज़ सही होगी। कैपिटल अकाउंट ऑफ अरविंद और बलवीर, और इस क्वेश्चन की जो रेशियो है अरविंद और बलवीर की, वो इस क्वेश्चन में रेशियो तो दिया हुआ है नहीं, तो हम रेशियो को इक्वल मानेंगे, two three five two three two three five double two. तो ये क्लास हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन। कोई भी डाउट अगर इस क्वेश्चन में है थर्टी सिक्स क्वेश्चन में, यू कैन आस्क.
क्रेडिट साइड ज़्यादा बड़ी थी तो डेबिट साइड जो है वो आ गया। हाँ साक्षी पूछो, क्या डाउट है आपको? हाँ साक्षी पूछो।
सर थर्टी सेवन वाले क्वेश्चन में आपने कहा था एक्सपेंस ऑफ रियलाइजेशन को हम इग्नोर करेंगे।
हम्म।
सर इस क्वेश्चन में?
मैंने सिर्फ इतना ही बोला था कि एक्सपेंस ऑन रियलाइजेशन को इग्नोर करेंगे। मैंने आपसे ये नहीं कहा था अगर कोई पार्टनर रियलाइजेशन एक्सपेंस को बेयर कर रहा हो तब जाके इग्नोर करेंगे। इतनी बातें लिखवाई थी उस क्वेश्चन में। देखो ये अभी भी देखो अंडरलाइन है। मैंने सिर्फ ये बोला था कि कभी भी रियलाइजेशन एक्सपेंस लिखा हो तो उसको इग्नोर कर देना, मैंने ऐसा तो नहीं बोला था। मैंने कहा था कि अगर कोई पार्टनर को किसी काम के लिए खर्चा दिया जाए तो वो सारा खर्चा उसका होगा। इतने एग्जाम्पल दिए थे, स्कूल फीस का बताया था, ट्यूशन फीस का बताया था। मैंने कहा था अंजू यहाँ पे अपॉइंट करी गई है असेट को बेचने के लिए। अब उस असेट को बेचने के लिए हम अंजू को पाँच परसेंट कमीशन दे रहे हैं। उसके बाद जो एक एक्सपेंस होगा, हमने बोला अंजू देखो हम तुम्हें कमीशन दे रहे हैं, बाकी सारा खर्चा तुम्हारा है, वो तुम झेलोगे। और फिर जो खर्चा क्वेश्चन में दिया उसको इग्नोर करेंगे क्योंकि वो अंजू का पर्सनल एक्सपेंस है, वो कोई बिजनेस का खर्चा नहीं है, इसीलिए हम उसे इग्नोर करेंगे। मैंने इतनी बातें बताई थी आपको, ठीक है। मैंने ये नहीं कहा था रियलाइजेशन एक्सपेंस को इग्नोर कर देना। हाँ, अगर कोई पार्टनर उसे बियर कर रहा है और फिर उसकी पेमेंट हो रही है तो वो पार्टनर का अपना खर्चा है। आप मुझे ट्यूशन फीस देते हो और बदले में जो भी कुछ खर्चा है वो मेरा अपना खर्चा है, वो मैं बियर करूंगा, उसको बिजनेस से डालने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ बोलो खुशी, बोलो क्या डाउट है फटाफट।
सर वो क्रेडिटर वाला पॉइंट समझ में नहीं आया पेमेंट के।
क्रेडिटर, मान लो कि मुझे आपको पैसे देने थे तीस अप्रैल को, ठीक है, मैं आज अपना बिजनेस बंद कर रहा हूँ इकतीस मार्च को, तो मैं आपसे बोलता हूँ देखो खुशी मैं आपको एक महीने पहले पेमेंट कर देता हूँ, तो आपको अगर मैं समय से पहले पैसा लौटाऊंगा तो आप मुझे डिस्काउंट दोगे ना, तो आपने मुझे दे दिया डिस्काउंट दो परसेंट पर एनम का, तो अमाउंट था पैंतालीस हज़ार, तो पैंतालीस हज़ार का निकालेंगे दो परसेंट कितने महीने का, एक महीने का, तो जो अमाउंट निकल के आएगा दैट इज सेवेंटी फाइव. ये डिस्काउंट है। सिमिलरली बिल पेबल के अंदर, क्योंकि ये पर एनम है, पर एनम का मतलब साल का दो परसेंट है, और आपने मुझे एक महीने पहले पैसे दिया है तो मैं आपको एक बट्टा बारह करके अमाउंट निकाल के दे दूंगा।
सर ये forty five thousand minus forty five thousand लिखा हुआ है ना?
और हाँ, फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस उसका एक अमाउंट निकाला मैंने जो कि सेवेंटी फाइव बन रहा है, भाई डिस्काउंट तो फोर्टी फाइव थाउजेंड पे ही लगेगा ना। ये मत बोलो forty five thousand minus forty five thousand, ये ब्रैकेट में है सारा कुछ, इसको सॉल्व करोगे सेवेंटी फाइव रुपीज़ आएगा, तो forty five thousand minus seventy five that is four four nine two five. Similarly bill payable में। ओके
जी सर।
डन है ना। उत्कर्ष बोलो, उत्कर्ष बोलो आप, कोई डाउट? चलो क्लास कंटिन्यू करते हैं, थोड़ा सा आगे चलते हैं, काफ़ी हमने क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया। और किसी को डाउट है तो फटाफट पूछ लो क्लास, क्वेश्चन तो वैसे नॉर्मली था।
पी एंड एल ना अपोजिट साइड जाता है, Harshvardhan P and L opposite side जाएगा, ठीक है, अपोजिट साइड जाएगा पी एंड एल, भाई जिधर भी है उसके अपोजिट, मतलब कि अभी किधर है, असेट है ना तो डेबिट साइड जाएगा। ओके, असेट है तो वो डेबिट साइड जाएगा, ध्यान रखना। चलो अब मैं आपको क्लास हेडिंग डालो फटाफट, एक पॉइंट है वो हम समझ लेते हैं। चलो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं फिर हम करेंगे उस पॉइंट को, ठीक है। एक और क्वेश्चन क्लास कर लेते हैं उसके बाद चलेंगे, एक और क्वेश्चन क्लास देखते हैं उसके बाद हम चलेंगे क्वेश्चन। थर्टी सिक्स हो गया, thirty seven, thirty eight, thirty nine तो क्लास मैंने आपको बोल दिया था। आ, आप लोग क्लास थर्टी टू पे आ जाओ जल्दी से, थर्टी टू क्वेश्चन उसको भी बना लेते हैं, फिर मैं आपको लोन अकाउंट सिखाऊंगा पार्टनर का। थर्टी टू क्वेश्चन पे आ जाओ, थर्टी टू क्वेश्चन थोड़ी और प्रैक्टिस करते हैं रियलाइजेशन अकाउंट के बारे में। Thirty two question, come to thirty two, तो यहाँ पे करते हैं question number thirty two, solve question number thirty two. इसको समझ लो, डाउट ले लूंगा जो भी होंगे बाद में, ठीक है, डोंट वरी। पहले इसे क्वेश्चन को तो कराने दो थर्टी टू, बाकी सारी चीज़ें आपको बनानी है। मैं आपको रियलाइजेशन अकाउंट देता हूँ बना के। तो सबसे पहला काम क्या होता है बताओ क्लास, बैलेंस शीट को खाली करना, यानी हर चीज़ को क्रॉस ट्रांसफर करना थर्टी टू में। तो यहाँ मैं लिखता हूँ by sundry liabilities, by sundry liabilities, सारी लाइबिलिटी को यहाँ उतार देंगे एक करके, और टू सन्ड्री एसेट। देखो ये रहा थर्टी टू क्वेश्चन, ये जितनी भी लाइबिलिटीज हैं जो जो ट्रांसफर होनी चाहिए, लाइक बैंक ओवरड्राफ्ट, आईएफआर और लोन बाई ए। तो क्लास ये ध्यान रखना ये पार्टनर का खुद का लोन है। आज मैं आपको सिखाऊंगा कि पार्टनर के खुद के लोन की क्या ट्रीटमेंट करेंगे। पार्टनर का जो खुद का लोन होता है, सेल्फ लोन, खुद का जो लोन है उसका हम क्या ट्रीटमेंट करेंगे, ये मैं सिखाऊंगा आज आपको, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या ट्रीटमेंट, बहुत सिंपल है, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है उसका, लेकिन ये चीज रियलाइजेशन अकाउंट में मत भेजना आप। पार्टनर का जो खुद का लोन है वो रियलाइजेशन में नहीं भेजेंगे, वो डायरेक्ट जाएगा बैंक अकाउंट के क्रेडिट साइड। मैं आपको वो पूरी लिखवाऊंगा डिटेल अभी क्या है सिस्टम।
या इसे लोन अकाउंट में भेज दो सीधा, हम एक लोन अकाउंट बना लेंगे तीन लाइन का, उसमें भेज देंगे, तो ये रियलाइजेशन में तो नहीं जाएगा। बाकी कैश बैंक नहीं जाता, ये प्रोविजन क्लास अपोजिट साइड जाएगा, ये सब चीज़ क्लास। ये जो बी का कैपिटल अकाउंट इधर लिखा गया है ना, वो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ये डेबिट साइड बैलेंस आएगा, और ये जो ए का है वो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड आएगा। मतलब इधर लिखा है तो बाई बैलेंस बीडी और इधर लिखा है तो टू बैलेंस बीडी, ये नेगेटिव बैलेंस है, ये आप कह सकते हो डेबिट बैलेंस है। तो ये ओपनिंग बैलेंस है, ए का आएगा बाई बैलेंस बीडी, बी का आएगा टू बैलेंस बीडी, क्योंकि ये नेगेटिव बैलेंस है। तो करते हैं ट्रांसफर एक करके, फिर हम एडिशनल पॉइंट्स को पढ़ते रहेंगे। तो थर्टी टू क्वेश्चन में सबसे पहले इधर बैंक ओवरड्राफ्ट है, यानी कि बैंक का नेगेटिव बैलेंस, आपने बैंक से ज़्यादा पैसे निकाले हुए हैं, ओवरड्राफ्ट, तो ये अमाउंट है थर्टी थाउजेंड का। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व ट्वेंटी थाउजेंड का है। खुद का लोन यहाँ पर नहीं आएगा, ध्यान रखना, खुद का लोन पार्टनर्स का वो यहाँ पे आप नहीं रिकॉर्ड करोगे। इधर आएगा सन्ड्री डेटर्स, सारे असेट को लाइन बाय लाइन लिखो, बार बार ना मैं बाई करके क्यों लिखूं। सन्ड्री डेटर्स, तो डेटर जो है वो है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के। प्रोविजन इधर आएगा, provision for doubtful debt two thousand, investments, investments forty thousand, investment के बाद स्टॉक टेन थाउजेंड, स्टॉक है टेन थाउजेंड, स्टॉक के बाद फर्नीचर है भी टेन थाउजेंड का है, फर्नीचर जो है, बिल्डिंग सिक्सटी थाउजेंड। तो ये सारी चीज़ें क्लास आएंगी, ये आएगी क्लास थर्टी टू फिफ्टी, तो ये फिफ्टी टू आएगा, ये आएगा फिफ्टी टू थाउजेंड और ये आएगा twenty six thousand plus forty, तो ये सॉल्व करके क्लास आएगा साठ सत्तर अस्सी, एक लाख बीस हज़ार प्लस छब्बीस हज़ार, वन फोर्टी सिक्स। तो हमने ट्रांसफ़र कर दिया सारी चीज़ों को, जो चीज़ जहाँ पे आनी चाहिए। अब जो जो लिखा रहेगा वो हम ये करके सारे एडिशनल पॉइंट पे करते चले जाएंगे। रूल अपना सेम है, असेट बिकेगा तो क्रेडिट, लायबिलिटी की पेमेंट होगी तो डेबिट। क्या लिखा है चेक करो। On the date partners decide to dissolve, the A took, class firm dissolve हो गई, ए ने क्या किया, ए टुक इन्वेस्टमेंट पैंतीस हजार, तो इन्वेस्टमेंट तो असेट है, इन्वेस्टमेंट असेट है, तो बाई साइड ए ले रहा है तो by A's capital account bracket में इन्वेस्टमेंट थर्टी फाइव थाउजेंड। ए ने इन्वेस्टमेंट ले ली थर्टी फाइव थाउजेंड में। ए ने क्लास क्या किया, इन्वेस्टमेंट को ले लिया कितने में, थर्टी फाइव थाउजेंड में। ए ने इन्वेस्टमेंट ले लिया थर्टी फाइव थाउजेंड में। A took over investment thirty five thousand. Sundry debtors और बाकी जो चीजें क्लास रियलाइज हुई हैं बाय बैंक करके, एक एक करके सारी चीज करते हैं realise by bank. Sundry debtors फुल अमाउंट, तो डेटर इधर देखना है बच्चों, ध्यान रखना, डेटर्स जो है वो फुल अमाउंट है। अच्छा ये एसेट लिख दिया मैंने, ये डेटर होगा शायद, सन्ड्री डेटर होगा, है ना। तो डेटर फुल अमाउंट में रियलाइज हुआ है तो आप डेटर को पूरा अमाउंट लिखोगे, प्रोविजन वगैरह क्लास कंपेयर नहीं करोगे, ये रीवैल्यूएशन नहीं है, ये रियलाइजेशन है, तो आपने कोई प्रोविजन वगैरह कुछ कंपेयर नहीं करना है, समझ रहे हो बात को। तो सन्ड्री डेटर में क्लास आएगा ये ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, जो डेटर रियलाइज हुआ है वो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का हुआ है। और उसके बाद है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, वो तो कुछ लेना ही नहीं है आपने। लिखा है कि स्टॉक पंद्रह परसेंट लेस, तो स्टॉक से पंद्रह परसेंट घटा देना है आपने, ध्यान रखना। तो स्टॉक है दस हज़ार, दस हज़ार का पंद्रह परसेंट पंद्रह सौ आएगा, उसे लेस कर दो तो स्टॉक से जो पैसा आएगा वो आएगा आठ हज़ार पाँच सौ। फर्नीचर है बीस परसेंट लेस, तो फर्नीचर है दस हज़ार का, जो बीस परसेंट है वो दो हज़ार है, तो फर्नीचर में आएगा आठ हज़ार। बिल्डिंग सोल्ड फॉर एक लाख, जो बिल्डिंग है वो आपने बेच दिया बिल्डिंग कितने में क्लास, एक लाख में। Compensation to employ paid by the firm ten thousand to bank, compensation to employees, compensation to, तो एम्प्लॉयज को जो आपने कॉम्पनसेशन पेमेंट किया है वो दस हजार का पेमेंट किया है, ऐसा लिखा है इसमें, बस और कुछ भी नहीं लिखा है। अब आप चेक करो ऐसी कौन सी लाइबिलिटीज के बारे में क्वेश्चन ने कुछ नहीं कहा, तो एक ही चीज है बैंक ओवरड्राफ्ट, क्योंकि बैंक ओवरड्राफ्ट ही लाइबिलिटी है, आईएफआर कोई लाइबिलिटी नहीं है, ना ही प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कोई लाइबिलिटी है, बस। और तो कुछ था ही नहीं क्वेश्चन में। कंप्लीट करते हैं। ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है प्लस एटी फाइव हंड्रेड है और ये क्लास है एक लाख आठ हज़ार, तो टोटल आ गया one lakh forty two thousand five hundred. Totalling करो क्लास थर्टी टू क्वेश्चन में कौन सा क्लास बड़ा पॉइंट है, चेक करो फटाफट क्लास कौन सी साइड बड़ी है। थर्टी टू क्वेश्चन फटाफट चेक करो कौन सी साइड बड़ी है। क्रेडिट साइड ही ज़्यादा बड़ी लग रही है। Two two nine five double zero, two lakh twenty nine thousand five hundred minus करेंगे हम लोग इसमें से तो फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ गया हमारा आंसर, फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। कई बार खाली रियलाइजेशन अकाउंट ही पूछा जाता है, to realisation gain transfer to, और ये कहाँ चला जाएगा class, capital account of A B, और इनकी रेशियो है टू बाई थ्री और वन बाई थ्री, तो इंटू टू बाई थ्री तो ये आएगा फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये आएगा ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो क्लास ये देख लो सॉल्यूशन थर्टी टू का पूरा का पूरा कैपिटल अकाउंट। दस दस मिनट के अंदर आप बना लोगे आराम से कैपिटल अकाउंट, अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
अब आराम से बना लोगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो होमवर्क मैं आपको क्लास क्वेश्चन दूंगा, आज मैं काफ़ी क्वेश्चन दे पाऊंगा आपको होमवर्क। आज किसी भी तरीके से आप अकाउंट बनाओ और ख़त्म करो। Realisation account, capital account, balance sheet, sorry bank account जब खत्म होगा तो अगली क्लास में मैं जनरल एंट्री कराना स्टार्ट करूंगा। ओके, तो ये हो गया क्लास आपका क्वेश्चंस। अब हम लोग एक नई चीज़ सीखते हैं, वो है पार्टनर का सेल्फ लोन। ट्रीटमेंट ऑफ, ध्यान से सब लोग समझना, ठीक है। Treatment of partner self loan, अच्छे से क्लास समझ लो ताकि आप जो भी डाउट होगा वो मैं ले लूंगा लास्ट में। अभी पार्टनर का सेल्फ लोन अच्छे से समझ लो क्या है। पार्टनर ने जो लोन दिया हुआ है बिजनेस को, वो पार्टनर का सेल्फ लोन है। तो मैं आपको यहाँ पे पार्टनर लोन का एक छोटा सा अकाउंट बना के दिखाता हूँ और समझने की कोशिश करते हैं क्या है। ध्यान से समझना क्लास। पार्टनर का लोन जो है, जैसे कैपिटल मिलता है ना बैलेंस शीट में, उसी तरीके से पार्टनर का लोन भी किधर मिलेगा, बैलेंस शीट में। जैसे कैपिटल मिलता है ऐसी पार्टनर का लोन भी मिलेगा। तो जो बैलेंस शीट है उसमें आपको पार्टनर का लोन क्लास मिल जाएगा एज लोन। जो बैलेंस शीट है उसमें क्लास आपको मिल जाएगा एज लोन। तो जैसे कैपिटल मिलता है ऐसी लोन मिलेगा, लेकिन लोन अलग चीज है, कैपिटल अलग चीज है। कैपिटल अलग है, लोन अलग है। तो जैसे कैपिटल को बाई साइड लिखते थे ना, तो पार्टनर का लोन भी इधर आ जाएगा बाई बैलेंस बीडी। सब लोग मेरी बात ध्यान समझना क्लास। बाई बैलेंस बीडी, ये आगे क्लास कितना, फिफ्टी थाउजेंड। अब मेरी बात क्लास सुनो, मैक्सिमम तीन शर्तें हो सकती हैं इसके अंदर। सबसे पहली बात, अगर आपको कभी भी, सुनना मेरी बात, कभी भी पार्टनर का लोन बैलेंस शीट में मिल जाए लाइबिलिटी साइड, तो उसे उठा के क्लास अपोजिट साइड लिया ना पार्टनर्स के लोन अकाउंट में by side by balance BD. अब तीन बातें हैं। सबसे पहला क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ भी नहीं कह रहा। जैसे अभी आपने क्वेश्चन देखा, ए का लोन था, और ध्यान रखना ये पार्टनर के खुद के लोन की बात कर रहा हूं मैं, उसके वाइफ के लोन की बात नहीं कर रहा, मैं उसके रिलेटिव के लोन की बात नहीं कर रहा, मैं उसके खुद के लोन की बात कर रहा हूं, सेल्फ सेल्फ लोन। तो क्वेश्चन साइलेंट है। दूसरा केस क्या कह सकता है क्लास? पहला केस है क्वेश्चन साइलेंट है, ठीक है। दूसरा केस ये कह सकता है क्लास कि पार्टनर ने पैसे ले लिए, पार्टनर टुक कैश, पार्टनर ने पैसे ले लिए लोन के बदले। तीसरा कह सकता है class partner take over asset, take over asset. देखो मान लो मैं ही पार्टनर हूं, मैंने बिजनेस को पचास हजार का लोन दे रखा है, तो अगर क्वेश्चन कुछ नहीं कहता है तो आप उसकी पूरी पेमेंट कर देना, यहां लिख देना टू बैंक।
यहाँ लिख देना टू बैंक पूरा का पूरा पचास हजार, सेटल, खत्म हो गया। तो क्वेश्चन कुछ नहीं कहता केस वन में, तो सीधे लिख देना टू बैंक पूरा लोन का सेटलमेंट हो गया। कॉपी में से लिखते चलो क्लास अच्छे से। दूसरा केस क्या कहता है क्लास, मैं यही बना देता हूँ, चलो मिटाता नहीं हूँ, मैं बना देता हूँ दोबारा, ठीक है। ये रहा पार्टनर्स लोन अकाउंट, मैं दूसरा केस तीसरा केस सब बना ही देता हूँ, ध्यान से समझ लेना बस आप लोग अच्छे से, ठीक है। चलो दूसरा क्या है कि वो कैश ले रहा है, तो सर बात तो वही है ना, कैश ले रहा है तो कैश है बैंक, बात तो बराबर है भाई, कैश लिखो चाहे बैंक लिखो। लेकिन अगर वो पैसे कम ले रहा है, वो कह रहा है कि पचास हजार की जगह वो सिर्फ पैंतालीस हजार रुपये ले रहा है फुल सेटलमेंट में, कह रहा है यार पचास की जगह पैंतालीस दे दो, बात खत्म। तो उस सिचुएशन में क्लास जो भी बैलेंसिंग फिगर बचेगा, मेरी बात ध्यान से समझना क्लास, जो भी बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो रियलाइजेशन के नाम से आएगा। जो भी घाटा फायदा होता है भाई, पचास की जगह वो पैंतालीस लेने को तैयार है, तो जो भी यहाँ पे घाटा है या फायदा है, वैसे तो फायदा है पचास की जगह पैंतालीस में तैयार है वो सेटल करने के लिए लोन को, तो यहाँ पे पाँच हज़ार का फायदा हो गया, वो जाएगा रियलाइजेशन में। अच्छा सर अगर ऐसा होता कि वो कहता मैं पचास की जगह साठ लूंगा, अगर ऐसा होता कि पचास की जगह वो साठ लेता तो, तो पता है क्या करते क्लास, सुनना मेरी बात को, बाय बैलेंस बीडी पचास हजार तो है ही यहाँ पे, अगर वो साठ लेते तो टू बैंक में लिख देते साठ, फिर बैलेंसिंग फिगर करते, क्लास ये साठ आएगा टोटलिंग अब, फिर हम बैलेंस करते और इधर जो भी बैलेंस बचेगा दस हजार का, इधर जो भी बैलेंस बचेगा दस हजार का, वो आएगा क्लास बाई रियलाइजेशन अकाउंट के नाम से बैलेंस। कहने का मतलब क्या है, फायदा हो चाहे घाटा, कहने का मतलब क्लास ये है, फायदा हो चाहे घाटा हो, वो जाएगा कहाँ पे, रियलाइजेशन में। अगर कोई लोन के बदले कम पैसे लेने को तैयार है या ज्यादा लेने को तैयार है, वट एवर इट इज, जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा, बस आपने हिंदी में लिख लो कॉपी में, लोन अकाउंट में जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा वो रियलाइजेशन अकाउंट के नाम से जाएगा। सीधी सी बात है, लोन अकाउंट में जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा वो कहाँ जाएगा, रियलाइजेशन अकाउंट के नाम से जाएगा, और कुछ नहीं। क्लियर है यहाँ तक क्लास? यहाँ तक कोई डाउट परेशानी, फटाफट क्लास जरा रिस्पॉन्ड करो, यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी? General reserve Ranveer capital account में बढ़ जाएगा, जनरल रिजर्व जो है वो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट बढ़ जाएगा। Dissolution करा रहा हूँ क्लास, कोई रिवीजन नहीं, चैप्टर चल ही रहा है अभी। ये चीजें क्लास क्लियर हो गई यहाँ तक, डन। पहले क्लास लायबिलिटी वाला समझ लो, फिर असेट वाला भी समझा दूंगा, डोंट वरी। पहले आप लायबिलिटी वाला समझो।
क्लियर है क्लास यहाँ तक? अब लास्ट ऑप्शन इसका जरा क्लास ये देखो, लास्ट ऑप्शन, पहला ऑप्शन तो कुछ ही नहीं कहा है मान लो, दूसरा ऑप्शन क्या कहता है क्लास आपको कि भैया लोन जो है वो उसके लिए कम पेमेंट ले रहा है, ज्यादा पेमेंट ले रहा है, जो भी पेमेंट वो ले रहा है वो डेबिट साइड लिख दो और जो बैलेंसिंग फिगर है वो रियलाइजेशन में डाल दो। तीसरा है पार्टनर कोई असेट लेने को कहता है, ध्यान से समझना क्लास। तीसरा मान लो ये हो गया बाई बैलेंस बीडी पचास हजार, वो असेट लेने को कहता है। बच्चों जब वो कैश लेता है तो आप टू बैंक लिखते हो या कैश लिखते हो, अगर वो असेट लेगा तो टू रियलाइजेशन अकाउंट लिखोगे। मान लो वो चालीस हजार की असेट ले रहा है तो बस कैश या बैंक की जगह क्या लिख देना क्लास, टू रियलाइजेशन लिख देना। और जो भी बैलेंसिंग फिगर अब आएगा वो पहले भी आप रियलाइजेशन लिखते थे, अभी भी उसको रियलाइजेशन में लिखोगे। यानी कि जो बैलेंसिंग फिगर है यहाँ पे आएगा मान लो दस हज़ार का, वो रियलाइजेशन में। अगर वो साठ हज़ार की चीज़ लेता तो, तो यहाँ पे आएगा साठ हज़ार, फिर इधर जो दस हज़ार आएगा वो भी किस नाम से आएगा, रियलाइजेशन अकाउंट। कुल मिला के बैलेंसिंग फिगर हमेशा रियलाइजेशन के नाम से आएगा। असेट लेगा तो आप लिखोगे टू रियलाइजेशन, कैश लेगा तो क्लास आप लिखोगे टू कैश, असेट लेगा तो क्या लिखोगे टू रियलाइजेशन, कैश लेगा तो लिखोगे क्लास टू कैश। ये स्क्रीनशॉट ले लो आप, ये लोन अकाउंट का पूरा ट्रीटमेंट है, ठीक है। ये पार्टनर्स के लोन अकाउंट का पूरा ट्रीटमेंट है। लोन को सबसे पहले बाई बैलेंस बीडी लिख देना, पैसे लेता है तो टू कैश, असेट लेता है तो टू रियलाइजेशन, सिंपल। पैसे लेगा तो टू कैश, असेट लेगा तो टू रियलाइजेशन, बैलेंसिंग फिगर जो भी बचेगा वो रियलाइजेशन के नाम से आ जाएगा। बैलेंसिंग फिगर क्लास जो भी बैलेंसिंग फिगर बचेगा वो रियलाइजेशन अकाउंट के नाम से आएगा, आपने ध्यान रखना। तो आप क्वेश्चन बनाओगे, जो भी क्वेश्चन आप लोगों से नहीं बनेगा ना उसका पॉइंट, वो क्लास मैं आपको समझाऊंगा। जो भी पॉइंट नहीं बनेगा आप पॉइंट पूछे ना, एक पॉइंट पूछे ना, सारा क्वेश्चन तो बन जाएगा, पॉइंट ही नहीं बनेगा। जो भी पॉइंट नहीं बनेगा क्लास में समझा दूंगा आपको, डोंट वरी। जरा क्लास 22 क्वेश्चन पे आओ, इस चीज की प्रैक्टिस करते हैं। 22 क्वेश्चन पे क्लास आओ, इसकी प्रैक्टिस करते हैं। नंबरिंग वाइज है 22 क्वेश्चन, 22 क्वेश्चन है, एक बार समझ लो क्लास 22 क्वेश्चन, फिर इसकी प्रैक्टिस करेंगे। डाउट आपके ले लूंगा, अभी 22 करा देता हूँ उसके बाद, ठीक है। मैं आपको लोन अकाउंट दिखा रहा हूँ बना के, बस लोन अकाउंट कैसे बनता है एक बार चेक कर लो क्लास, फिर डाउट लेता हूँ आपके। 22 क्वेश्चन पे सब लोग जरा आ जाओ फटाफट। 22 क्वेश्चन पे आपको बैलेंस शीट में देखो लोन मिलेगा यहाँ पे, बैलेंस शीट के अंदर बेल लोन 3000। मैंने क्या कहा था क्लास, कभी भी पार्टनर के बैलेंस मतलब कि पार्टनर का खुद का लोन, क्योंकि बेल और येल दो पार्टनर है और जो बेल का लोन है वो 3000, तो मैंने क्या कहा था आपसे, बेल का लोन अकाउंट बना लो। लोन अकाउंट के, लोन अकाउंट बना के लिख दो बाई बैलेंस बीडी। कितना अमाउंट है क्लास? थ्री थाउजेंड। बेल का जो लोन अकाउंट है उसे बना लो, लिख दो बाई बैलेंस बीडी, कितना अमाउंट है? थ्री थाउजेंड। और एक पॉइंट लिखा गया है, Bell agree to accept twenty five hundred in the settlement of his loan. Bell agree करता है कि वो पच्चीस सौ रुपए एक्सेप्ट करेगा in the settlement of his loan, यानी बेल जो है वो पच्चीस सौ रुपये लेगा अपने लोन के सेटलमेंट में। Bell agree to accept twenty five hundred in settlement of his loan. तो कोई बात नहीं, पैसे ले रहा है तो टू बैंक लिख दो। कितने रुपए ले रहा है? पच्चीस सौ। और मैंने कहा था जो भी फायदा घाटा जो भी है वो सारा का सारा कहाँ जाएगा? रियलाइजेशन में। तो लिख दो टू रियलाइजेशन पाँच सौ रुपये। अब मेरी बात समझना, तो आप बैंक अकाउंट में लिख दोगे बाई बेल लोन पच्चीस सौ, रियलाइजेशन में लिखोगे बाई बेल लोन पाँच सौ। तो यानी जब आप रियलाइजेशन अकाउंट बनाओगे, मैं आपको दिखाता हूँ क्लास रियलाइजेशन बना के, जब आप रियलाइजेशन अकाउंट बनाओगे ना, रियलाइजेशन अकाउंट, तो उसमें दिखा देना बाई बेल लोन पाँच सौ। और जब आप बैंक अकाउंट बनाओगे, तो जब आप बैंक अकाउंट बनाओगे तो उसमें भी दिखा देना बाई बेल लोन पच्चीस सौ रुपये। तो जरा मैं रियलाइजेशन अकाउंट बना के दिखाई देता हूँ क्लास। अब लोन अकाउंट तो मैंने आपको बता दिया कैसे बनाना है। तीन हज़ार आएगा क्रेडिट साइड, पच्चीस सौ की पेमेंट होगी तो पाँच सौ रुपये घाटा फायदा जो भी है वो रियलाइजेशन में जाएगा। एक बार ट्रांसफर करते हैं सारी चीज़ों को। कैपिटल नहीं आएगा, जनरल रिजर्व नहीं आएगा, बेल का खुद का लोन नहीं आएगा, क्रेडिटर्स फोर्टीन थाउजेंड। तो यहाँ पे एक ही चीज़ है, वो है क्रेडिटर्स कितने के हैं क्लास? फोर्टीन थाउजेंड के। इधर side class to sundry asset करके है, बहुत सारी चीज़ें। मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ क्वेश्चन को, ज़्यादा डिटेल में नहीं कर रहा, सिर्फ आपको आंसर दिखाने के लिए, आप आंसर मैच करना। बिल्डिंग जो है वो फोर्टी फाइव थाउजेंड का है, मशीन पंद्रह हज़ार, फर्नीचर है बारह हज़ार, डेटर्स है एट थाउजेंड, स्टॉक है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ठीक है, और एडिशन पॉइंट लिखा है कि ये सारी चीज़ बिक गई हैं, तो ये करके हम लिखते हैं बाई बैंक, जो भी चीज़ बिकी है बाई बैंक करके बेच देते हैं। क्या क्या क्लास बिका है चेक करो। स्टॉक बिका है बाईस हज़ार में, ट्वेंटी टू थाउजेंड, डेटर है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, डेटर्स है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, मशीन है सोलह हज़ार, मशीनरी है सोलह हज़ार, बिल्डिंग है पैंतीस हज़ार, बिल्डिंग है पैंतीस हज़ार। येल ने फर्नीचर ले लिया है, अगर कोई पार्टनर फर्नीचर लेता है तो उसकी कैपिटल अकाउंट में आएगा, by Yale capital account. Furniture जो लिया है वो लिया है नौ हज़ार में, और इसकी जो टोटलिंग क्लास आएगी यानी twenty two thousand, twenty two thousand plus seventy five hundred, और ये जो टोटलिंग क्लास इसकी आएगी एटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ रहा है। और लास्ट में लिखा है dissolution expense to bank. Dissolution expense का मतलब होता है रियलाइजेशन एक्सपेंस, वो कितने का है क्लास, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का है। और क्रेडिटर के बारे में कुछ भी नहीं कहा है तो क्रेडिटर की पेमेंट आप अपने आप कर दोगे, क्रेडिटर्स। लो ये मैंने क्वेश्चन बना के ही दे दिया आपको ट्वेंटी टू रियलाइजेशन अकाउंट। अब आप टोटलिंग कर लो ट्वेंटी टू का और फायदा घाटा जो भी है वो कैलकुलेट कर लो। ये आ रहा है one lakh thirty five thousand और हम माइनस कर देंगे उसमें से forty five, fifteen, twelve, eight, twenty four, forty five thousand और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। आप चेक करो क्लास ट्वेंटी टू का आंसर कितना आ रहा है, सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ रहा है मेरा तो सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आप चेक करो तो इधर आ गया sixteen thousand five hundred, sixteen thousand five hundred, ये लॉस आ गया बाय रियलाइजेशन लॉस, ठीक है। और जो टोटलिंग है वो क्लास यहाँ पे one fifty one thousand five hundred, one lakh fifty one thousand, ठीक है। तो ये पाँच सौ इधर आएगा। तो आपने लोन अकाउंट बनाना है, बेल का जो लोन अकाउंट है वो आपने बनाना पड़ेगा ताकि आप जान सको। क्लियर है? चलो सबका क्लास करेक्ट है ना ये क्वेश्चन। तो पार्टनर का खुद का अगर लोन आपको दे रखा हो तो इस तरीके से आपने कैलकुलेशन करनी है, जैसा कि हम लोगों ने ट्वेंटी टू क्वेश्चन में कर दिया, ठीक है। और हाँ, इसमें लोन अकाउंट बनाने के लिए मांगा भी था, तो ये हमने लोन अकाउंट भी कर लिया इस क्वेश्चन का, ठीक है। क्लियर है क्लास? अगर कोई पार्टनर किसी एसेट को टेक ओवर करता है तो हम उसकी एंट्री किस तरीके से पास कर, करते हैं। तो अब आप जो है वो थर्टी नाइन तक क्वेश्चंस को निपटा लोगे, थर्टी नाइन क्वेश्चन को थर्टी नाइन तक क्वेश्चन निपटा लोगे। अच्छा ध्यान समझना, अगर बैलेंस शीट में असेट साइड लोन है, ये तो था लायबिलिटी साइड लोन होगा, अगर पार्टनर का लोन असेट साइड है ना, पार्टनर का लोन अगर बैलेंस शीट असेट साइड है तो सीधा उसको कैश अकाउंट के डेबिट साइड दिखा देना। अच्छा हम कैश में सीधा क्यों दिखाते हैं? देखो क्लास, आपको मैं तीन चीज बता रहा हूँ क्लास, आप ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्डर ऑफ पेमेंट लिख लो क्लास कहीं पे, ऑर्डर ऑफ पेमेंट। अब हम डिसोल्यूशन में बिजनेस को बंद करते हैं तो सबसे पहले पेमेंट देते हैं आउटसाइडर को। सबसे पहले पेमेंट किसको देते हैं क्लास? आउटसाइडर को। फिर पेमेंट देते हैं पार्टनर के खुद के लोन को, और लास्ट में क्लास पेमेंट देते हैं पार्टनर्स के कैपिटल को। सबसे पहले क्लास जो ऑर्डर ऑफ पेमेंट है, सबसे पहले हम पेमेंट किसकी करते हैं क्लास? आउटसाइडर की, क्रेडिटर्स की, बाहर के लोगों की। इसके लिए एक पीसमल डिस्ट्रीब्यूशन है जो आप ग्रेजुएशन में जाकर पढ़ोगे, आपके syllabus में नहीं है। पीसमल डिस्ट्रीब्यूशन।
किस तरीके से बंटवारा होगा? भैया आप पेमेंट कर रहे हो लाइबिलिटी की, तो किस तरीके से आप पेमेंट करोगे एक करके, ताकि क्लास ऐसा ना हो ना कि जो आगे लाइन में है उसको पहले मिल जाए। तो आप पेमेंट किस तरीके से करोगे वो आपने समझना है। क्लियर है यहाँ तक? सबसे पहले जो पेमेंट होगी वो क्रेडिटर को आप सबसे पहले पे करोगे, बाहर वालों को, बाहर वालों को देना जरूरी है भैया, उनको पहले पेमेंट करो। फिर पार्टनर के खुद के लोन की पेमेंट होगी और उसके बाद जो पेमेंट होगी वो क्लास पेमेंट होगी पार्टनर के कैपिटल की। तो कैपिटल की जो पेमेंट है आपने ध्यान रखना है, वो आपकी सबसे लास्ट में होती है कैपिटल की पेमेंट। ओके क्लास, एक क्वेश्चन है जो बुक में इलस्ट्रेशन में दिया हुआ है, मैं आपको वो क्वेश्चन क्लास भेज दूंगा, लेकिन एक पॉइंट है उसके अंदर जो आपको मुझे कराना है, तो मैं उस पॉइंट को क्लास अभी लिख के करा देता हूँ और पूरा क्वेश्चन जो है वो मैं भेज दूंगा आपको, ताकि आप उसे कर लेना बाद में, ठीक है। अच्छा, अगर ऐसा लिखा रहेगा क्लास, समझना बात को, अगर ऐसा लिखा रहता है किसी क्वेश्चन में, बिल्डिंग ऑक्शन हो गई, क्लास ऑक्शन का मतलब नीलामी 4 लाख में, और जो नीलामी करता है ना उसे ऑक्शनीर बोलते हैं, जो बिडिंग करता है, हाईएस्ट बिडिंग को करता है ना, बोल लगाता है 1 2 3, उसका कमीशन है 50,000। तो जरा मुझे बताओ सब लोग कि आप इसका नेट इंपैक्ट क्या करोगे। जो नीलामी हुई है बिल्डिंग की उसकी कीमत है 4 लाख रुपए, और जो नीलामी करता है यानी जो ऑक्शनीर है, उसको ऑक्शनीर बोलते हैं, ऑक्शनीर यानी नीलाम करने वाला लोग जो है नीलामी करता, तो नीलामी करता जो है उसको 50,000 रुपए क्या मिल रहा है क्लास, कमीशन मिल रहा है उसे नीलाम करने के लिए, जो कमीशन है वो 50,000 का मिल रहा है। तो आप जो इसका इम्पैक्ट दिखाओगे वो नेट इम्पैक्ट क्या दिखाओगे, ये मैं पूछ रहा हूँ आपसे। क्लास नेट इम्पैक्ट आएगा बाई बैंक करके 3,50,000 सीधा, क्योंकि भैया 4 लाख की नीलामी हुई है, 50,000 तो वही ले लेगा। सबका करेक्ट है। अनुष्का क्या कर रहे हो आप, 450 कैसे आएगा भाई? तुम्हारी पा-, तुम्हारे पास एक बिल्डिंग है, बिल्डिंग तुम्हारी है और तुम कमीशन दे रहे हो बेचने पे 50,000 का, तो भैया तुमको तो 350 ही मिलेगा, तुमको कमीशन भी खा लोगे उसका, और उसी के अंदर इंक्लूड होता है। कुछ बच्चे बोलते हैं सर क्या हम ऐसे कर सकते हैं, बाय बैंक सीधे 4 लाख दिखा दें कि पैसा 4 लाख आ रहा है, टू बैंक करके 50,000 दिखा दें, तो भैया बात तो बराबर ही है ना, बाय बैंक 4 लाख टू बैंक 50,000, तो बात तो बराबर ही है। तो कुल मिला के आपके पास 3.5 लाख रुपए आए हैं, आपने ध्यान रखना है। कुल मिला के क्लास कितना पैसा आया है बाय बैंक करके 3,50,000। ओके, चलो तो आपका मैं होमवर्क मैंने बता दिया क्लास आपको थर्टी जो है नाइन तक या थर्टी एट तक जो भी क्वेश्चन है वो बना लेना आपने, थर्टी नाइन तक क्वेश्चन बना लेना है। फ्रॉम class 22, 22 से थर्टी नाइन तक एक क्वेश्चन बना लेना। जो क्वेश्चन में अटकोगे, जहाँ पे पॉइंट में अटकोगे, वो क्लास जिस पॉइंट में अटकोगे ना वो क्लास मेरे को कॉल करके या व्हाट्सएप पे पूछ लेना, ठीक है। चलो अब मैं आपको एक पॉइंट बताता हूँ क्लास, उसके बाद आगे डिस्कशन करेंगे। डाउट मैं बाद में लूंगा आपके, एक पॉइंट मैं सिखा रहा हूँ आपको, बहुत जरूरी है, तो वो उसके बाद ही आपके डाउट लेता हूँ। सब लोग क्लास कॉपी निकालो, वेरी इंपॉर्टेंट। टी एस ग्रेवाल के साहब की बुक में 8.34 पेज पे है एक इलस्ट्रेशन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको इमेज भेज दूंगा उसकी, बहुत अच्छी इलस्ट्रेशन है ये। इलस्ट्रेशन नंबर 21, पेज नंबर 8.34 पे इलस्ट्रेशन 21 है। अगर आपके पास बुक है तो आप देख लेना, अदरवाइज मैं आपको भेज दूंगा इसका इमेज। इनकी बैलेंस शीट में जो है सन्ड्री असेट है 1,70,000। इनकी बैलेंस शीट में सन्ड्री असेट है 1,70,000। और एक पॉइंट लिखा गया है क्लास इस क्वेश्चन में, लिखा गया है B took, B took some of the sundry asset, B took some of the sundry asset at rupees 72,000। B ने कुछ सन्ड्री असेट लिए है, कुछ, अब भैया कुछ का मतलब तो नहीं पता मेरे को कितने का लिया है, हाँ लेकिन जो भी उसने लिया है being 10% less than book value, यानी जो भी उसने सामान खरीदा है वो बुक वैल्यू से 10% लेस में मिला है। बच्चों एक क्वेश्चन का आंसर दो सब लोग फटाफट। मेरी एक मोबाइल की शॉप है, ठीक है, मान लो मैं मोबाइल बेचता हूं, आप मेरे पास मोबाइल लेने आए तो मैंने बोला कि चलो आप तो मेरे स्टूडेंट हो, ये मेरा ही आउटलेट है और ये मेरा ही शोरूम है, मैं आपको 10% का ऑफ दे देता हूं, तो आप मुझे पेमेंट कितने परसेंट करोगे? मोबाइल की वैल्यू की कितने परसेंट पेमेंट करोगे? मैं मान लेता हूं मोबाइल 1 लाख का है, आप आईफोन लेने आओ, मान लो मोबाइल 1 लाख का है, मैंने बोला कि भैया मैं तुमको 10% की छूट दे दूंगा, तो तुम मुझे कितने परसेंट पेमेंट कराओगे? फटाफट बताओ क्लास। 90%, सबका करेक्ट है 90%, मतलब कि 10% हटा दिया जाए तो तुम मुझे 90% कराओगे। तो अगर 1 लाख में से 1 लाख का 10% हटा दूं तो बनता है 10,000, तो आप मुझे पेमेंट जो कराओगे वो 90,000 कराओगे। ओके सर समझ आ गया। चलो ये तो पॉइंट हो गया, ये पॉइंट लिखा गया है कि बहत्तर हजार रुपए में लिया है जो कि बुक वैल्यू से 10% कम है। फिर आगे एक और लाइन भी लिखी गई है क्लास, लिखी गई है C took, C took remaining sundry asset, C took remaining sundry asset, जो बची कुची सन्ड्री असेट है, जो भी बची कुची सन्ड्री असेट है वो सी ले रहा है at 90% of the book value.
जो भी बुक वैल्यू उसके नब्बे परसेंट में वो ले रहा है। ओके, चलो अब मेरी बात समझो। अब हमारे पास जो सन्ड्री असेट है वो है वन लाख सेवेंटी थाउजेंड के, ठीक है ना, कितने के, वन लाख सेवेंटी थाउजेंड। इसमें से कुछ, इसमें से कुछ, अभी मुझे नहीं पता वो कुछ कितना है, हाँ, लेकिन वो लिया कितने में, सेवेंटी टू थाउजेंड में, जो कि दस परसेंट लेस है। हाँ, बच्चों दस परसेंट लेस का मतलब आप ही ने बताया अभी, दस परसेंट लेस का मतलब लिया कितने में है, नाइन्टी परसेंट में। क्लास मेरे क्वेश्चन का आंसर सब लोग दो, देखते हैं कितने बच्चे कैलकुलेट कर लोगे, रफ में फटाफट कैलकुलेट करो। अगर किसी चीज की नब्बे परसेंट बहत्तर हजार है तो उसका हंड्रेड परसेंट कितना होगा? अगर नब्बे परसेंट बहत्तर हजार है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, बता दो फटाफट। ये जिसने सेवेंटी, हर्षवर्धन गलत कैलकुलेट कर रहे हो, बहुत गलत, सेवेंटी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड जिसका भी आ रहा है ना गलत है। स्मृति वेरी गुड, आपका सही है। ईशान वेल डन, एटी थाउजेंड आएगा। यस्मिका रवि आप सबका सही है यार, वेल डन, आप सबने अच्छा किया। एटी थाउजेंड आएगा भैया। आप लोग की गलती पता क्या करते हो आप, आप इसी बहत्तर हजार का दस परसेंट निकाल के जोड़ देते हो, है ना। इसी बहत्तर हजार का दस परसेंट नहीं निकालना बच्चों, ये नब्बे परसेंट है, नब्बे परसेंट का दस परसेंट तो नौ परसेंट हुआ ना, तो नाइन्टी नाइन परसेंट वैल्यू आया, हंड्रेड थोड़ी आया। तो ये जो सेवेंटी टू थाउजेंड है ये नाइन्टी परसेंट है, तो डिवाइड बाई नाइन्टी कर दो, सेवेंटी टू थाउजेंड जो है वो नाइन्टी परसेंट है, डिवाइड बाई नाइन्टी कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो। अगर नब्बे परसेंट बहत्तर हजार है, अच्छा जो बच्चे बोल रहे हो क्लास कि हाँ सर सेवेंटी नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड, वो जरा सेवेंटी नाइन थाउजेंड में से two hundred, sorry seventy nine thousand two hundred में से दस परसेंट घटा के देखना क्या सेवेंटी टू आएगा? जिंदगी में कभी नहीं आएगा, चेक करके देख लो आप। आप अपने ही आंसर में फंस गए, आपने खुद बोला सेवेंटी टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड, उसमें से मैं दस परसेंट घटाऊंगा तो क्या सेवेंटी टू थाउजेंड आएगा? वो कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि आपने कैलकुलेशन ही गलत की है। सही आंसर जो है इसका एट्टी थाउजेंड है, और आप एट्टी थाउजेंड में से दस परसेंट यानी कि आठ हज़ार घटा के देख लो, एट्टी में से टू घटा दो तो सेवेंटी, सॉरी एट्टी में से एट घटा दो तो सेवेंटी टू थाउजेंड आ जाएगा। तो करना कैसे है क्लास, अगर सेवेंटी टू थाउजेंड नाइन्टी परसेंट है तो divide by ninety into hundred, stock is under valued, stock is over valued, मैंने एडमिशन में पढ़ा रखा आपको। तो ये नाइन्टी परसेंट है, डिवाइड बाई नाइन्टी इंटू हंड्रेड, तो सॉल्व करके आ गया एट्टी थाउजेंड। यानी वो कुछ सन्ड्री असेट जो थे वो एट्टी थाउजेंड के थे, जिसे पार्टनर ने कितने में ले लिया, दस परसेंट डिस्काउंट में लिया। अब बच्चों तुम अस्सी हजार में से दस परसेंट घटा के देख लो, तुम्हारा बहत्तर हजार ही आएगा। तो जो रिमेनिंग सन्ड्री असेट है वो कितने का बचा, इसी चीज के लिए तो हम ये सब तामझाम कर रहे थे। एक लाख सत्तर हजार के सन्ड्री असेट है, अस्सी चला गया, तो रिमेनिंग जो सन्ड्री असेट बचे वो नब्बे हजार के हैं, और उसको सी ने ले लिया कितने में, नाइन्टी परसेंट में, जो कि बनेगा एट्टी वन थाउजेंड। उसे सी ने कितने में लिया क्लास, नाइन्टी परसेंट में, जो कि बनेगा एट्टी वन थाउजेंड। तो हम करेंगे क्या क्लास, देख लो जरा रियलाइजेशन अकाउंट में सबसे पहले ट्रांसफर तो कर ही देंगे, आपको पता है सन्ड्री असेट यहाँ पे आ जाएगा, वो तो हम पूरा क्वेश्चन जब करेंगे घर पे ना आप सॉल्व करना उसको। तो पहली बात तो बाई सी, sorry by B. B ने कितने में ले लिया क्लास? बी ने ले लिया सेवेंटी टू थाउजेंड में। और बाई सी, सी ने कितने में लिया क्लास? Eighty one thousand. ये आपने काम करना है सेवेंटी टू और एट्टी वन। आई रिपीट कि उसने जो सेवेंटी टू थाउजेंड की पेमेंट की है उसने सिर्फ नब्बे परसेंट की वैल्यू की पेमेंट की है, तो डिवाइड बाई नाइन्टी इंटू हंड्रेड, तो ये हंड्रेड परसेंट आ जाएगा जो कि एटी थाउजेंड। तो अगर एक लाख सत्तर हज़ार में से अस्सी हज़ार चला गया तो नब्बे हज़ार की सन्ड्री एसेट अभी भी बचा हुआ है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो ये क्वेश्चन इलस्ट्रेशन मैंने बता दिया, पेज नंबर वगैरह, तो आप बिल्कुल अच्छे से कर लोगे। कीर्ति बिल्कुल करेक्ट है, एटी वन थाउजेंड आ रहा है। तो इस तरीके से जो क्वेश्चंस है ना, फुल फ्लेज क्वेश्चंस, वो बना लेना आप अच्छे से, प्लीज रिक्वेस्ट है, क्योंकि अगर आपके क्वेश्चन ही नहीं बनेंगे तो जर्नल एंट्री भी आपसे नहीं बन पाएगी। आप ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन नहीं बने तो जर्नल एंट्री भी आप लोगों से नहीं बनेगा। तो आप लोग 22 से लेकर 39 तक एक एक क्वेश्चन बना लेना, जिस क्वेश्चन का जो पॉइंट आपको नहीं समझ में आएगा वो मुझसे पूछ लेना। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो यहाँ तक आप लोग पढ़ लेना क्लास, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है वो कंटिन्यू करेंगे।